नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। Tata Steel ने फाइनली चौथी तिमाही के नतीजे घोषित कर दिए हैं आज की डेट में, जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। यहाँ पे सबसे पहले कंपनी ने एक धमाका किया है, इक्यावन रुपये पर शेयर का एक डिविडेंड डिक्लेयर किया है, काफ़ी बड़ा। उसके अलावा आगे चलते हैं, कंपनी एजीएम में अप्रूवल लेगी, उसके बाद record date and ex date declare की जाएगी। एजीएम की डेट कंपनी ने डिक्लेयर की अट्ठाईस जून, उसमें अप्रूवल मिलने के बाद ये तीस जून या इसके थोड़े समय बाद में आपको पेमेंट हो जाएगा। अब आगे आते हैं सीधा सब डिवीजन यानी stock split में। अब देखिए अनुपात यहाँ पे रखा है दस अनुपात एक, यानी अभी एक शेयर जो कंपनी का कोई होल्ड करते हैं और जहाँ पे फेस वैल्यू दस की है, उसको बदले में दस शेयर मिल जाएंगे, जिसकी फेस वैल्यू जो है एक की हो जाएगी। यानी आपके पास एक शेयर है तो आपके दस हो जाएंगे, सौ शेयर्स है तो आपके हज़ार हो जाएंगे ना, यानी सीएमपी जो स्टॉक का चल रहा होगा और रिकॉर्ड डेट के दिन या एक्स डेट के दिन उसमें डिवाइडेड बाय टेन हो जाएगा, स्टॉक का प्राइस भी दस गुना कम हो जाएगा। आगे आते हैं कंसोलिडेटेड नतीजों की शीट पे, जो कि स्क्रीन पे आप देख रहे हैं, अमाउंट यहाँ करोड़ों में है। आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट और आपसे, अगर चैनल पर नए आए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। ये नंबर जो है दिसंबर तिमाही के, पिछले तिमाही के और ये मार्च दो हज़ार बाईस लेटेस्ट तिमाही के। टोटल इनकम इस कॉलम में शो की गई है साठ हज़ार आठ सौ बयालीस करोड़ के सामने कंपनी की इनकम बढ़कर उनहत्तर हज़ार छः सौ पंद्रह करोड़ की आई है। काफ़ी ज़बरदस्त गेन आपको इनकम में देखने को मिलेगा। पिछले साल से देखिए और भी ज़बरदस्त उछाल है। मार्च इक्कीस से लेकर मार्च बाईस में साल दर साल आधार पर देखेंगे पचास हज़ार तीन सौ करोड़ की इनकम थी, वो बढ़कर करीब करीब सत्तर हज़ार करोड़ पर यहाँ पहुँच चुकी है। तो ये इनकम के लिहाज से ज़बरदस्त रहा कंपनी का ये क्वार्टर। अब आते हैं नेट प्रॉफिट पे, एक्सपेंसेस टैक्सेस सब हटाने के बाद देखिए पचानवे सौ अट्ठानवे करोड़ से इनकम बढ़कर, मुनाफा बढ़कर आया अट्ठानवे सौ पैंतीस करोड़ का, जो कि लास्ट ईयर अगर कंपेयर करेंगे मार्च इक्कीस में तो इकहत्तर सौ इकसठ करोड़ का पोस्ट किया गया था। फर्दर और भी डेटा देखना इंपॉर्टेंट है, वो देखते हैं। कंपनी की इनकम में से एक्सपेंडिचर अगर ये लेस कर दी जाए तो पीबीटी आता है प्रॉफिट बिफोर टैक्स बारह हज़ार एक सौ पैंसठ करोड़ के सामने। पीबीटी डिक्लाइन किया है, देखिए ग्यारह हज़ार आठ सौ चौंसठ करोड़ आया है, जो कि लास्ट ईयर नौ हज़ार तीन सौ छप्पन करोड़ का था। इसका रीज़न ये है कंपनी के खर्चे इस बार आपको यहाँ बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। खर्चे देखेंगे इस कॉलम में, जो कि पिछली तिमाही के आधार पर यहाँ काफ़ी बढ़कर आए हैं, अड़तालीस हज़ार छः सौ छियासठ के सामने आए हैं, सत्तावन हज़ार छः सौ पैंतीस करोड़ के, जो कि लास्ट ईयर चालीस हज़ार एक सौ दो करोड़ के ही मात्र थे। खैर खर्चे बढ़े हैं, अदरवाइज ये नंबर्स और भी ज़्यादा आपको उछाल करते हुए देखने को मिलते हैं। ईपीएस देखें, अर्निंग पर शेयर 79.10 रुपीज़ के सामने 79.91 रुपीज़ की आई है और लास्ट ईयर 57.53 रुपीज़ के सामने और अच्छे गेंस यहाँ पे वाई ओ वाई देखने को मिल रहे हैं। बेहतरीन नंबर ऑफ सेट्स कंपनी ने पोस्ट किए हैं। अब देखिए बात करेंगे डेली चार्ट की, तो ओवरऑल स्टॉक आपको साइडवेज ही देखने को मिलेगा। स्टॉक ने जो पंद्रह सौ के हाइज लगाए थे उसके बाद काफ़ी ज़्यादा करेक्शन आया और दूर दूर तक वहाँ अगेन पहुँचते हुए देखने को नहीं मिला। मंथली चार्ट पे स्टॉक अपने जो है हाइज के पास ही ट्रेड कर रहा है, यानी पंद्रह सौ के हाइज से फिलहाल ज़्यादा देखें, देखेंगे तो बहुत ज़्यादा नीचे नहीं है। अगला स्टॉक का टारगेट यहाँ से बनना चाहिए करीब करीब तेरह सौ चालीस से पचास की रेंज का, जो कि मंडे की डेट, माफ़ कीजिए कल की डेट में, आज बाजार की छुट्टी है ईद के अवसर पे, तो कल बाजार में तेरह सौ पचास तक के टारगेट यहाँ जरूर बनने चाहिए। वो अगर ब्रेक करके सस्टेन हो गए तो फिर तेरह सौ नब्बे और फर्दर स्टॉक के लिए चौदह सौ, साढ़े चौदह सौ तक का रास्ता यहाँ खुलेगा। जिस हिसाब से अच्छे नंबर है, स्प्लिट दिया है जो कि एक अनुपात दस का है, तो इस लिहाज से ही मार्केट में तेज़ी का माहौल बनेगा। कमेंट में बताना कैसा लगा नतीजे, क्या आपने Tata Steel को बाय कर रखा है। वीडियो अच्छा लगा इसको लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।